ये ड्रीक वर्ड है इकोनों, इकोनों कहते हैं आइकन को यानि की इमेज को और क्लास्ट कहते हैं ब्रेकर को इकोनों क्लास्ट या आइकोनों क्लास्ट का मतलब होता है इमेज ब्रेकर, मूर्ति भन्जक या किसी प्रतिमा को तोड़ने वाला दे प्रोस्ट्रेक्ट वार पॉब्लिष्ट इन 1649 शोलर सो अंचास में मेर्टन ने इकोनो फ्लास्ट लिखा और दिस प्रोस्ट्रेक्ट मेर्टन भ्रोक दिवाइन इमेज आफ काल्सफर्ष्ट काल्सफर्ष्ट अपने आपको धर्ती के ऊपर इश्वर का चुना हुआ प्रतिनी धिराज्या मानता था तो उसने डिवाइन राइट आफिक की विमाग की थी जिसको पार्लामेंट ने खारिज किया था और फिर 1649 में उसके उपर इंपीच्मेंट लगाया गया महाभियोग और लंदन टावर में उसको कैद कर दिया गया तो काल्सफर्ष्ट ने अपने आपको डिवाइन किंग की रूप में प्रोजेक्ट किया था में टन हैड अरको जस्टिफाइड ंचेक्शन अफ काल्सफस्ट जो सारबस्नेंद टॉर पर फासी दी गई थी बिगेडिंग की गई थी काल्सफष्ट की अक्सपर्डी स्क्वैर पर और वनापर उसके साथ काल्सफस्ट के साथ विलियम लाउट की भी गर्दन काटी गई थी और अरलाप स्ट्रैफ़र्ड की भी तो उस कार्य को इकोनो क्लास्ट में मिल्टन ने उचित ठहराया था मिल्टन रोट दिस टू रेफ्यूट इकोनो बैश्चिलिक एकिसी की बहुत आवाज आप माईक अपना म्यूट कर दे बड़ी इरिटेटिंग साउंड आ रही है मिल्टन रोट दिस प्रोस्ट्रैट टू रेफ्यूट इकोनो बैश्चिलिक इकोनो बैशली जिसको इकोनो बैशी दिका भी कहते हैं यानि कि इमेश मेकर नोट में आद देखी लिए यह कि और राइतर आथी इकोनो बैशली कि इस कंप्रोवर्शी है इकोनो बैशली किस ने scratching लिखा इसके बाएरे में बित्वानों में मगवेद है some say that it was written by Carlson first himself कुछ विद्वानों का ही कहना है कि कोनो बैसलिक ने को Carlson first ने खुद लिखा था when he was confined to London Tower जब एक कैदी की रूप में Carlson first को London Tower में कैद किया गया था तो उस कैद के दौरान Carlson first ने इकोनो बैसलिक लिखा था कि मिल्टन ने इकोनो बैसलिक को Carlson first ने खुद लिखा था लंदर टावर में एक कैद के दौरान लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इस वाज रिटेन बाई विलियम लेवेट विलियम लेवेट ने इसको लिखा था the groom bedchamber of Karlsvast Britain के idhyaskari भी कहते हैं Karlsvast was homosexual king and his bedchamber groom was William Levitt William Levitt ने Iconobhashlik लिखा था whatever the fact may be सच्चाई चाहे जो भी हो it was stated therein that the king was a divine king Iconobhashlik में इस बात का जिक्र किया गया था कि Karlsvast एक दिव्यराजा था इस पर कभेजा हुआ धन्ति की उपद प्रतिनी दी था और इसी image को तोड़ने के लिए Milton ने Iconobhashlik लिखा था अगर आप note कर लिए हो तो फिर जो है हम अगली प्रोस्टेक्ट की तर्चा करें हम अगली प्रोस्टेक्ट की तर्चा की तर्चा था हम अगली था इसमें इसमक टिम्नस पतिकल इसमक टिम्नस अभूब धिवू अभूब उतकी इसमक टिम्नस अभूब अभूब। ग्रूप आप प्रेश्बिटेरियन डिवाइन इट वाज ए ग्रूप आप प्रेश्बिटेरियन डिवाइन इसाइट के प्योरिटन साथा थे जिसको प्रेश्बिटेरियन डिवाइन का आप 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 आ इस ग्रुप के जित्ते भी सदस्य थे वो अपना हस्ताक्षर टी वाई प्रुप के त्यजिट नहीं लिखता था बल्कि अपने नाम की जगे पर टी वाई लिखता था और टी Y स्टेंट्स फर ठामस हम की फार थामस, वाइफार यंग थामस यंग दा ट्यूटर आफ दा ट्यूटर आफ मिल्टन मिल्टन की जब भर पर शिक्षा हो रही थी तो उसको पढ़ाने का आताम थामस यंग क्या करता था थामस यंग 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 दो प्योरिटन थार्थ इन मेर्टन स्माइड प्योरिटन विचारदारा का मेर्टन के दिवाग में प्रवेश कराने वाला वेक्ति थामुश्यम था तो उसी के नाम पर इसमें टिमिनस ग्रुप के जित्ते भी सदस्य थे अपने हस्ताक्षर को नाम नालिक करके केवल और केवल टिवाई लिखा करते थे इन इसमें टिमिनस मेर्टन हैड सिवियर्ली क्रिटिसाइजड सिवियर्ली क्रिटिसाइजड क्रिटीड, प्रिटिस्टिस्ट्प्राइजड the high church party whose leader was we have Mike Mute whose leader was William Lout इसने इसने में मेंटन ने विलियम लाउड और उसके high church party की गोरान उच में किया था नेक्स्ट है आप इड्यूकेशन मिटाओं कितने लोग बुड़े हैं तर इक त्यस्ट आप एड्यूकेशन आप एड्यूकेशन आप एड्यूकेशन आप एड्यूकेशन आप एड्यूकेशन the education, the education system was deteriorated. कास्पस्ट के शाषन के दौर में पूरा एडूकेशन सिस्टम को लैप्स कर गया था डिटेरियरेटिट का मतलब होता है गिरावटपूर्ण इस्थिती में विलियम हार्टलिव विलियम हार्टलिव यजे भी क्रफ़र्ण इडूकेशन एक विलियम है लाध्षस्टन का स्पवर्र इडूकेशन इडूकेशन सुझ लियक्शन इडुकेशनement यज physicianistan से सुझ रड़ियम होता है पून विलियम हाध्षस्टन to write something so that the standard of education so that the standard of education might be maintained thereafter milton wrote of education note कि बस्त दो तीन देन क्या चार देन और लगेगा मेर्टन को खत्म करने में आजर जाए और ने दों ऑजित वेडियम हार्ट लिप नहीं सैमुवल हार्ट लिव है थैंक यू बेरी मैच इस सैमुवल है कौन बोल रहे हैं यह अहां गौरत हैं कटा सैमुवल हार्ट लिव इस दिबाग से कुछ बाद गाइब ऊश्व सि也 snथेडर विये क्मोर्ट लिव थैंक यह दिबशा लिव व् हाइब लिव मांपड। लिव मैंक In 1649, Milton रोट, a famous post-ract, या दिष्कर्दू दुबारा मुझे रिखना पड़ेगा, this famous prospect in which he claimed if if a king becomes tyrannous and and does not do the work in public interest and wellfare, it is right of common people to punish such kings. कि यह आपके प्रोश्ट्रेक्ट खत्म हुए हैं डिये, अब मेर्टन के कुछ, हम लोग चर्चा करेंगे, विर्टन के कोमर्श के, अब मेर्टन के कोमर्श के, सिर्टन के श्रोश की शोच, यही है, इसर्टन के क्व तूंग, को मस फुई दाइट कि दीदिदे के आइट वाइट भ्लॉघ आमास्क प्रेजंट अ लोग्लो कहई रसада कि अ वाइट वाइट प्रेजंट ए ट लोड भर ज है ट वुईडो Ook कि अद्यु़ लूग लूग चैसर शिफीन फर्टीफिर। अ मैंकल मास नइट आन मैकल मास्ट नाइट बिफोर दो राइट एंड और और टेटन लिखेगा इसको राइट एस्ट भी कहते हैं आनरेबल जान और लाफ ब्रीज वाटर आनरेबल जान और लाफ ब्रीज वाटर जान अरलाफ ब्रीज वाटर विष्कॉंट ब्रेग्दी विसकांट बेकली लड़ प्रेदेंट आफ वेल्स लूज प्रेदेंट प्रेदेंट वेल्स प्रेदेंट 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 युज अधियु ज़ू मोस्ट आनरेबल प्रीवी काउंसल यह इतना बड़ा टाइटल है मांको मस्का अ मास्क प्रेजेंटेट एट लोगलो कैशल 1634 अन माइकल मास्ट नाइट बेफोर दर राइटियस अनरेबल जान अर्ल आफ प्रीजवाटर जान अर्ल आफ प्रीजवाटर की यह सारी की सारी उपादिया हैं विसकाउंट ब्रेकली हैं लाट रेजिडेंट आफ वेल से हैं एड़ आप मेजेस्टी मोस्ट प्रीविल काउंसेल के सदस्य भी हैं तो यह सारे के सारे जो भी है वो जान अरला प्रिजवाटर की उपादियां हैं कि इसमें केरेक्टर्स की चर्चा जो है और तीन की चर्चा इंपॉर्टेंट कोट्स की चर्चा कल करूंगा हां आज टेस्ट पेपर भी आप तक पहुंच जाएगा ठीक भी या तो आज मुझे थोड़ा सा काम है वेस्टता है इस कारण से आज इतना ही कल मिलते हैं